हेलो गाइज, वेल्गम बैक टू माई चैनल, दीवाली तेवार में हमारे घर पर जो खील और पोहे आते हैं अक्सर बच जाते हैं, तो उनका क्या करना है, तो इसलिए मैं आप सभी के लिए एक अच्छी सी रेसिपी ले के आई हूँ, जो बच्चों से लेकर बड़ो तक सब को बहुत पसंद आने वाली है, तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं, क्या करना है, सबसे पहले एक बोल लेंगे, उसमें एक कटोरी खील की ले लिए, इनको एक से दो बार अच्छे से हम या पानी डाल कर दूल लेंगे, और दो मिनट के लिए रख देंगे, ये अच्छ अच्छा हुआ हरा धनिया, साथ में दो चम्मच कॉन फ्लार के एड़ कर देंगे, और दो चम्मच बेसन के, और साथ में सौध के अनुसार नमक डाल देंगे, और डाल देंगे साथ में लाल मिर्च का पावडर, फिर क्या करना है, सबी चीजों को अच्छे से मिक्स करके हम को हम इस तरह का शेप देंगे, इसके इसको थोड़ा से फ्लैट करेंगे, और अंदर स्टिक डाल कर इस तरह से कर देंगे, और यह हमारा हो जाएगर लॉलिपॉप, मतलब इस डिश का नाम मैंने रखा है, पुहा लॉलिपॉप, यह हमारे लॉलिपॉप्स बनकर एकदम र कर लेंगे, सारी जो अंटा है, हमने तयार किया, इसको ऐसे ही लपेट लपेट कर सारे लॉलिपॉप्स को हम रेडी कर लेंगे, यह हमारे लॉलिपॉप्स एकदम तयार है, फिर क्या करना है, गर्म तेल में इनको एगे करके ऐसे डालते रहेंगे, और यह ध्यान रखना है तेल हमारा मेडियम गर्म होना चाहिए हाई फ्लेम पर इनको फ्राय नहीं करना है दीज़े दीज़े इनको पकाते रहेंगे जैसे जैसे पकते जाएंगे एक साइज इनको उल्टे करके दूसरे साइड भी पका लेंगे लगव पांसे साथ मिनिट के बाद ही हमारे लॉली पॉप्स बनकर एकदम तयार हो जाते हैं यह देखिए हमारे फ्राय हो चुगे लॉली पॉप्स इनको अलग बरतर में निकाल लेंगे कोई भी गेस्ट आपके यह एकदम आजाता तो आज कल खील और पॉय अक्सर हमारे घर में रखे ही रहते हैं तो आप यह रेसिपी उनके साथ उनको बना कर खिला सकते हैं उनके लिए बना सकते हैं और खाने में तो बहुत ही लाजवाब और कम चीजों से यह बनकर तैयार भी हो जाते हैं तो कोई दिक्कत भी नहीं है अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीस लाइक से और कमेंट करना बिलकुल भी न बूलें